Assalamu alaikum for class आज हम unit number 1 का page number 4 read करेंगे हमारा कल लिक्टर में ये पार्ट रह किया था आज हम इसको read करेंगे Your brain never rest हमारा brain कभी rest नहीं करता Even when you are asleep जब हम सो रहे होते हैं जब brain is sending messages हमारा brain message को send करता है to all the parts of your body हमारे body के तमाम parts में that need to keep working वो parts जो काम कर रहे होते हैं while you are asleep जब हम सो रहे होते हैं हमारा जो brain है वो कभी rest नहीं करता उसके आगे उसकी reason बताई गई है जब हम सो रहे होते हैं हमारे body के काफी parts ऐसे हैं जो काम कर रहे होते हैं तो brain उस time उन्हें message send करता है next है page number 5 the human brain part of the brain आप cerebrum को देख सकते हैं diagram में यह हमारे brain का सबसे बड़ा part होता है it has four parts यह four इसके भी आगे four part है यह cerebrum है इसके आगे four part है सबसे पहला part जो है उसे frontal loop कहते है यह रहा frontal loop अब जो frontal loop होता है control reasoning जो frontal loop है वो reasoning को control करता है reasoning जब हम कुछ सोच रहे होते हैं कि हमेरी काम कैसे होगा कैसे ही है हम कोई reason तलाश कर रहे होते हैं उसके बाद planning जब हम कुछ plan कर रहे होते हैं emotions हमारी emotions को control करता है and problem solving और जब हम problem को solve कर रहे होते हैं यह उस जीस को भी control करता है यह यह है फरंटर लूब उसके बाद सेकिंड है पार्टिय लूब जो पार्टिय लूब है आप देख सकते हैं डाग्राम में इसको पार्टिय लूब ये है दा पार्टिय लूप केंट्रोल दा मुवमेंट पार्टिय लूप हमारी मुवमेंट को कंट्रोल करता है उसके बाद है रिकॉंगनेजेशन रिकॉंगनेशन रिकॉंगनेशन कहते हैं आइडेंटिफिकेशन को पहचान को यह हमारी रिकॉंगनेशन को कंट्रोल करता है एंड processing what you see जो भी कुछ हम देख रहे होते हैं ये उसे गंट्रोल करता है और डायग्राम में ये रहा Ocupital Loop No.4 है Temporal Loop जो Temporal Loop है ये गंट्रोल करता है हमारी Memories को हमारी Speech को जो हम बोज रहे होते हैं और processing करते हैं What we hear जो भी कुछ हम सुन रहे होते हैं यह उसको प्रोसेस करता है और यह रहा temporal loop हमारा fourth part उसके बाद है cerebellum जो cerebellum है यह control करता है हमारे body के balance को और हमारी movement को उसके बाद है brain stem आप इसे देख सकते हैं brain stem यह रहा brain stem link the brain to rest of the body जो brain stem है यह हमारे brain के साथ भी link करता है और हमारी पुरी body के साथ भी link करता है यह देखे इसका एक point जो है वो brain के साथ attach है जो दूसरा point होगा वो हमारी पुरी body के साथ attach होगा students यह था आज आपका lecture page number four से लेके page number five तक आपने इसको read करना है अगर आपको कुछ भी समझ ना आए तो आपने मुझे पूछ लेना है next मुलाकात होगी कल